हेलो, गुड आफ्टरनून, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, IGNOU की जो रिजल्ट की अपडेट है वो 10 अक्टूबर 2022 को यानी कल के दिन आई थी, जिसके लिए मैंने एक वीडियो बना करके मैंने आपको बताया भी था। और उस वीडियो में मैंने बोला था IGNOU का जो रिजल्ट है वो कितना रिजल्ट आया है और किस टाइप से रिजल्ट आ रहा है, क्या अभी जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उनका किसी स्टूडेंट का पूरा रिजल्ट आया है, मास्टर डिग्री का कितना रिजल्ट आया है, इस सभी प्रकार की बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। और ये वीडियो आपका एक प्रकार से मोटिवेशनल टाइप का वीडियो होने वाला है और मैं यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बातें बताऊंगा और बहुत ही मजेदार ये वीडियो होने वाला है और आपको इसमें रिजल्ट के बारे में बहुत सारी जानकारियां पता चलने वाली, इसलिए इस पूरे वीडियो को जरूर देखिएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। इस स्टूडेंट का रिजल्ट आप देखिएगा, जून 2022 का रिजल्ट है और देख सकते हैं 10 अक्टूबर 2022 को कल ही इनका रिजल्ट को अपडेट किया गया था। अगर हम इनके रिजल्ट की बात करें, रिजल्ट की बात करें तो आप इनका रिजल्ट देखिएगा। देखो ये बीएजी के स्टूडेंट है, ठीक है। इस रिजल्ट को आप सब लोग थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। देखो इस स्टूडेंट का पूरा का पूरा रिजल्ट डिक्लेयर हुआ गया है और आप सबको पता होगा जितने भी बीएजी के स्टूडेंट हैं उनका कितना सब्जेक्ट है, टोटल आठ सब्जेक्ट है। और उनका देख सकते हैं कल इनका एक रिजल्ट की अपडेट आई थी, देख लीजिए दस दस दो हज़ार बाईस को बीपीएजी 174 में 100 में से 44 मार्क्स आए हैं। और आप देख सकते हैं इनके टोटल कितने सब्जेक्ट, आठों के आठ सब्जेक्ट का रिजल्ट आ गया। देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ सब्जेक्ट हैं और आठों के आठों सब्जेक्ट का इनका रिजल्ट डिक्लेयर हो गया। तो मैं कह सकता हूं कि फाइनल ईयर के जो बच्चे हैं बहुत पूछते रहते कि उनकी पूरा रिजल्ट कब तक डिक्लेयर होगा। देखिए इस स्टूडेंट का क्या है, रिजल्ट पूरा डिक्लेयर हुआ गया, आठ के आठ सब्जेक्ट का रिजल्ट आ गया है। देखो ये बहुत मैटर करता है, आपने जहां पर एग्जाम दे रखा है वहां पर आपकी कॉपियां कैसे चेक करें। तो ये जो स्टूडेंट है ये रांची इनका रीजनल सेंटर है और इनकी जो कॉपियां हैं भुवनेश्वर में चेक की गई हैं और इनका देख सकते हो फुल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया। आठों के आठ सब्जेक्ट फाइनल ईयर के बच्चे हैं और इनका पूरा रिजल्ट आ गया है। तो इसी प्रकार से अगर मैं इनका ग्रेड कार्ड दिखाता हूं आप सभी को, इनका अगर मैं ग्रेड कार्ड दिखाता हूं तो ग्रेड कार्ड में देखिएगा तो देखिए इनके ग्रेड कार्ड में लगभग देखिए सभी सब्जेक्ट के जो मार्क्स है अपडेट कर दिए। देखो सारा कंप्लीटेड इसमें शो कर रहा है। देखिए सिर्फ एक ही दो ही सब्जेक्ट की बात है। देखो बीपीएजी 174 जो है रिजल्ट आया है 10 तारीख को, अभी ग्रेड कार्ड अपडेट नहीं किया गया है इसलिए उसका मार्क अपडेट है। और इनका सिर्फ एक असाइनमेंट का मार्क्स बचा हुआ है, सिर्फ कितना रिजल्ट आ चुका है, सिर्फ एक असाइनमेंट का मार्क्स बचा हुआ है। बाकी इनकी बीएजी जो है, जो बैचलर ऑफ आर्ट है, जो 2019 की स्टूडेंट हैं, देखिए इनका सभी कंप्लीट होने जा रहा है और इनकी पूरी डिग्री कंप्लीट हो चुकी है। IGNOU की तरफ से इनका पूरा रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है और आप देख सकते हैं बीपीएजी 174 फोर का यहाँ पर इनका रिजल्ट आ चुका है, अभी ग्रेड कार्ड अपडेट हो जाएगा और इनका पूरा असाइनमेंट का मार्क्स बचा हुआ, ये अपडेट होते ही इनका पूरा result update कर दिया गया है। तो कह सकते हो कि 10 तारीख तक, क्या कह सकता हूं, 10 अक्टूबर तक IGNOU ने फाइनल ईयर की लगभग result को दे दिया है। बट ये मैटर करता है आपके कौन से सब्जेक्ट हैं और आपकी जो कॉपियां हैं वो कहां पर चेक की जा रही हैं, ठीक है। स्टूडेंट का result मैं आपको दिखाता हूं, देखिएगा जून 2022 के में इन्होंने एग्जाम दिया है, 10 अक्टूबर तो इनको result की अपडेट है, ठीक है। इनका result मैं किस वजह से दिखा रहा हूं अभी मैं आप सबको बता दूं। देखो इनको 10 तारीख को इनका बीजीडीजी का result update किया गया, आप देख सकते हैं दस, दस, दस अक्टूबर को इनके एक result आया है, 69 मार्क्स आए हैं। दूसरा जो इनका result update किया गया था सिर्फ एक ही result की अपडेट आई और आप देख सकते हैं अभी तक इनके कितने result की अपडेट आई है, टोटल 11 सब्जेक्ट का result आया है, ठीक है। टोटल कितने सब्जेक्ट के result आया है, 11, और टोटल इन्होंने कितने सब्जेक्ट का result दिया है, 16 का। जुलाई 2019 की स्टूडेंट है, ठीक है, जुलाई 2019 की स्टूडेंट हैं और इन्होंने सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर जितने सब्जेक्ट थे, सेकेंड ईयर के 8 सब्जेक्ट, ठीक है, और थर्ड ईयर के 8 सब्जेक्ट, टोटल 16 सब्जेक्ट का जो एग्जाम था उसने जून 2022 में देख सकते हो, जून 2022 का ही result की अपडेट है, देख सकते हो। जून 2022 में इसने क्या दिया था, अपना एग्जाम दिया था और देख सकते हो, और सभी में लगभग देखिए सभी में क्या है, 11 सब्जेक्ट के एग्जाम दिए हैं और 11 में 11 में पास होगी। अभी इनके 5 सब्जेक्ट का result आना बाकी है, 11 सब्जेक्ट का result आया है। और एक काफी बड़ी बात होती है, अगर मैं इस बच्ची के अगर हॉल टिकट को दिखाऊं इस लड़की का, तो आप देखोगे कि डेली इसका एग्जाम होता था भाई मेरे। और इसके लिए सिर्फ आपको मैं मोटिवेशनल के लिए दिखा रहा हूं कि एक ऐसी लड़की है जो IGNOU में पढ़ी थी, जो सेकंड ईयर का थर्ड ईयर का दोनों ईयर का एग्जाम साथ में दे रही थी। और एग्जाम देना बात नहीं है, बल्कि सभी एग्जाम को देख रहे हो, 11 सब्जेक्ट का अभी तक एग्जाम आया है और सभी सब्जेक्ट में इसने क्या कर लिया है, पास कर लिया। इसका डेली पेपर होता था इसका। जब मैं अगर हॉल टिकट मैं आप सबको दिखाता हूं, इनका हॉल टिकट है, देखिए हॉल टिकट आप देख सकते हैं जुलाई 2019 की ही स्टूडेंट है, क्योंकि जो इनरोलमेंट 19 से शुरू हुआ, बैचलर ऑफ आर्ट बीएजी की स्टूडेंट हैं, आप देख सकते हो। इसका देखो एग्जाम कैसे होता था, इसने जो अभी 16 सब्जेक्ट है जो इसका देखो दोस्त मेरे कितना पेपर होता था, इसका डेली पेपर होता था। देखिए 22 तारीख को, 22 सात को, 26 सात को, 27 को, 28 को, 29 को, 30 को, 5 अगस्त को, 13 अगस्त को, 16 अगस्त को, 16 अगस्त को ही दो पेपर था, एक मॉर्निंग इवनिंग में हो गया था। देखिए फिर 17 तारीख को, 17 अगस्त को, 18 अगस्त को, 22 अगस्त को, 23 अगस्त को, फिर देख सकते उनतीस अगस्त को, फिर और दो, आ, दो सितम, सितंबर को। तो देख सकते हो इसने 16 के 16 सब्जेक्ट एग्जाम दिए हैं और उसमें से 11 सब्जेक्ट का result आया है और सभी के सभी में लड़की पास हो गई है। तो ये आप सबके लिए काफ़ी, इसलिए मैं इस, इस बच्ची का result इसलिए लड़की के दिखा रहा हूं ताकि आप सब लोग इससे मोटिवेट हों, क्योंकि आप भी इतने सारे एग्जाम को एक साथ दे सकते हैं, और सिर्फ दे नहीं सकते हैं बल्कि अच्छे नंबरों से और अच्छे मार्क्स से, बल्कि सेकंड ईयर, क्योंकि फर्स्ट ईयर में इनका प्रमोट है तो सेकंड ईयर थर्ड ईयर का इन्होंने सारे एग्जाम दे दिए हैं और 11 का रिजल्ट आया है अभी तक, और सॉरी 16 एग्जाम दिए हैं, 16 में से 11 का है और सभी में पास हैं, पास नहीं बल्कि बहुत अच्छे मार्क्स भी आए हैं, मार्क्स भी अच्छे हैं। देखिए इसी का मार्क्स है, देखिए 69, 48, 100 में 48, 50 में 31, 100 में 60, 51, 54, 72, 29, 50 में 29, 64, 48, 59। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छे और काफ़ी बेहतरीन मार्क्स हैं। तो ये आप सबके लिए एक मोटिवेशन का काम है कि अगर एक कोई पर्सन 16 पेपर दे सकता है, और जिसका मैंने आपको दिखाया हॉल टिकट, जिसका भाई मेरे डेली पेपर होता था, एक दिन में दो दो एग्जाम हो जाते थे, और ऐसे समय में सोच सकते हो 16 सब्जेक्ट के पेपर एक महीने में एग्जाम देना बहुत बड़ी बात होती है और बहुत अच्छी बात है। और पेपर को सिर्फ देना नहीं बल्कि सभी पेपर को अच्छे मार्क्स से इसने क्या किया है, क्लियर भी किया है। देखिएगा इस स्टूडेंट का रिजल्ट देखते हैं, जून 2022 के स्टूडेंट हैं, जून 2022 में इन्होंने एग्जाम दिया है, 10 अक्टूबर इनको देख सकते हैं रिजल्ट की अपडेट आई है। तो इनका देखिए, इनका एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है, कल ही इनका result update किया 10/10/2022 को देख सकते हैं, और इनका यूएफएम लग गया है। यूएफएम का मतलब अनफेयर मीन्स केस, यानी आपने जो पेपर दिया भैया फेयर तरीके से नहीं, नकल पकल मार रखी है, चीटिंग करते या आपने चीटिंग की है या इस प्रकार से आप पे चीटिंग के आरोप लगे हैं। तो इस रिजल्ट को सिर्फ मैं इसीलिए दिखाता हूं कि आप सभी लोग एग्जाम में किसी प्रकार की भाई मेरे नकल मत करो, ना तो किसी को अपनी आंसर शीट दिखाओ और ना किसी दूसरे का देख करके लिखो। नकल करवाना भी, जैसे मान लो तुम पेपर दे रहे हो, पीछे से तुम्हारा कोई बच्चा पीछे जो बैठा है वो सब तुम्हारा उतार ले रहा, पूरा आंसर लिख ले रहा, तो ये गलत है। और दूसरे का, क्योंकि जब इस प्रकार का IGNOU में क्या होता है, यूएफएम लग जाता, तो आप सभी लोग IGNOU में चीटिंग करने से परहेज कीजिए, नकल मत कीजिए, जितना पढ़ के जाइए उतना आराम से लिखे, पढ़ के जाओगे आराम से अच्छे मार्क्स आएंगे। तो नकल मत कीजिए भाई मेरे, हमेशा मैं मना करूंगा। यूएफएम का केस लग जाता है और दुनिया भर का इसमें भाग दौड़ बनी रहती है, मैदान घड़ी जाओ दुनिया भर के लेटर पेटर लिखो, दुनिया भर का मकसद है। और IGNOU कम से कम कुछ दिन के लिए आपके रिजल्ट को होल्ड कर देगा, तो साल दो साल के लिए होल्ड कर देगा। तो यूनिवर्सिटी में छह साल का कोर्स है, पांच साल चार साल का कोर्स है, उसमें उसमें दो साल वैसे चले जाएंगे, तीन साल की नॉर्मल डिग्री, पांच छह साल की डिग्री को तुम लेकर के करोगे। तो वही मेरा कहने का मतलब है कि इस यूनिवर्सिटी में नकल, इसमें यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि कॉपी सेम कॉपी हो जाती है, इसलिए भी कई बार यूएफएम लग जाता है। जैसे मान लो कि तुमने जो उत्तर लिखा है तुम्हारे पीछे वाले ने वही लिख रखा, तो ये माना जाएगा कि तुम दोनों ने नकल की है, और जब लगेगा तो बच्चों पर लग जाएगा। नकल करना भी जुर्म है भैया, अपराध है, यूएफएम लगेगा, और नकल करवाना भी है। तो इसलिए ना तो चीटिंग करो और ना तो अपनी कॉपी को किसी दूसरे बच्चे को, जो बच्चा बैठा है तुम्हारे, तुम्हारा फ्रेंड व्रेंड कुछ भी हो, लेकिन उससे मत बोला करो कि मेरी कॉपी में से भैया तू भी उतार ले, तू भी लिख ले, ऐसा मत करो, क्योंकि इसमें कई बार वैसे जनरली तो कई बार होता नहीं, लेकिन बहुत एग्जामिनर ऐसे होते हैं जो सेम कॉपी अगर उनको लगती है यूएफएम का केस लगा देते हैं, अनफेयर मीन्स यानी आपने भैया नकल की है, चीटिंग की है। तो इस प्रकार के नकल वाला काम आप लोग कृपया मत करें और मैं इसको आप साफ मनाही करूंगा कि आप नकल ना करें, क्योंकि बाद में फिर समस्या का सामना करना पड़ता है। एक बार पेपर में मान लो पेपर नहीं पढ़ के गए हो, फेल हो जाओगे, दोबारा एग्जाम दोगे पास हो जाओगे, लेकिन इस प्रकार से नकल यूएफएम लग जाएगा तो दुनिया भर का पंगा है और दुनिया भर के झंझट हैं और उसमें भी जा करके आपको काफ़ी चीज़ों को करना पड़ेगा। इसलिए इस प्रकार की चीज़ें कृपया आप सब लोग ना करें, इसलिए मैं इस, इस सब चीज़ों को मत कीजिएगा, ठीक है। देख लेते हैं, देखिए जून 2022 का इनका Result update किया है, देख सकते हैं 10 अक्टूबर को इनका Result update आया, अपडेट आया। देख सकते हैं क्या है, एमपीएस के स्टूडेंट हैं, मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस। और मेरे से बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं कि मास्टर डिग्री का कितना Result आ रहा है, तो आप हम मास्टर डिग्री वाले स्टूडेंट की बात करते हैं। तो देख सकते हैं एमपीएस के स्टूडेंट है और इनका दो Result कल के ही दिन आया था, दस तारीख को दो इनका Result update हुआ। देख सकते हैं काफ़ी अच्छे मार्क्स है, सौ में से सेवेंटी वन मार्क्स हैं। और देख सकते हैं दूसरा M M P S zero one में सौ में से सेवेंटी वन मार्क्स हैं, इकहत्तर नंबर है भैया। दूसरा M P S zero four में से सौ में से सेवेंटी थ्री तिहत्तर नंबर है। और दोनों का जो Result update है कल ही इनका Result update किया गया है। नेक्स्ट Result देखिएगा क्या है, जून 2022 का ही है अपडेट। आप देख सकते हैं इनका जो Result है दस, दस अक्टूबर को ही Result को अपडेट किया गया था। और देख सकते हैं स्टूडेंट क्या एमएसडी मास्टर ऑफ हिंदी के स्टूडेंट हैं और इनका देखिए कल के दिन इनका 10 तारीख को दो Result आया है। एमएसडी जीरो फाइव में से सौ में से साठ नंबर हैं, सिक्सटी मार्क्स आए हैं, दस दस दो हज़ार बाईस को Result update किया गया है। और दूसरा देख सकते हैं एम एस डी बारह में यानी ट्वेल्व में देख सकते हैं पचास में से तीस नंबर आए हैं, दस दस दो हज़ार बाईस को इनको मास्टर ऑफ हिंदी के इनका भी Result को अपडेट कर दिया गया है। देख लेते हैं इनका क्या है, M H master of history के स्टूडेंट देख सकते हैं इनका कल दस तारीख को तीन Result की अपडेट की गई। देख सकते हो कल दस की दस तारीख को जो अपडेट दस अक्टूबर की अपडेट में देख सकते हो इनका तीन Result update किया। देख सकते हो सौ में से फिफ्टी थ्री मार्क्स हैं, सौ में से फिफ्टी टू मार्क्स हैं और सौ में से फोर्टी वन मार्क्स हैं। तीनों तीन Result कल के ही दिन आया है, देख सकते हो कल ही तीन Result इनके अपडेट मास्टर ऑफ हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं और तीनों सब्जेक्ट में क्या है इनको पास भी कर दिया गया है। देख लीजिए इनका क्या है, एम ए जी के स्टूडेंट है, मास्टर ऑफ इंग्लिश के स्टूडेंट हैं, इनका भी देख सकते हैं कल के दिन इनका तीन Result आया, दस दस देख सकते हैं एम ई जी जीरो फाइव में सिक्सटी सिक्स मार्क्स आया है, दस दस दो हज़ार बाईस को इनका Result आया है। दूसरा जो इनका Result है एम ई जी इलेवन का आया है, सेवेंटी थ्री मार्क्स हैं, काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं, बेहतरीन मार्क्स है, दस दस दो हज़ार बाईस को आया है। और एक इनका और Result है एम ई जी फोर्टीन चौदह का है, हंड्रेड में से सिक्सटी वन मार्क्स हैं, इकसठ नंबर है, दस दस दो हज़ार बाईस का स्टूडेंट है। और मैं जैसे मैंने आपको बताया मास्टर ऑफ इंग्लिश के स्टूडेंट हैं ये। नेक्स्ट इनके Result की अपडेट देख लेते हैं। देखो एक स्टूडेंट का और है, क्या है एमएसओ ये जो स्टूडेंट है मास्टर ऑफ सोशोलॉजी के स्टूडेंट, इनका देख सकते हैं, इनका जो कल के दिन दो Result update हुआ, आप देख सकते हैं M S O E zero three में सौ में से सिक्सटी थ्री मार्क्स हैं, आप देख सकते हैं। दस दस दो हज़ार बाईस को कल के दिन इनका Result update हुआ। और एक और सब्जेक्ट है देखो M S O E zero four में से इनको कल के दिन ही ये भी Result इनको अपडेट कर दिया गया है। तो इनका दो Result आया है। तो कई बार मेरे पास मास्टर ऑफ सोशोलॉजी के भी स्टूडेंट पूछते रहते हैं उनका Result update हो रहा कि नहीं हो रहा। आप सभी का भी Result update हो रहा है। Result मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इस स्टूडेंट का देखियो M E C master of economics का स्टूडेंट है, इनका देख लीजिए कल के दिन इनका एक Result update किया दस दस दो हज़ार बाईस को, आप देख सकते हैं। M E C zero two में देख सकते हैं हंड्रेड में से फोर्टी मार्क्स हैं, चालीस नंबर हैं। और मास्टर डिग्री में आप सबको पता होगा कि सौ में से जो चालीस नंबर यानी फोर्टी मार्क्स जो होते हैं पास होते हैं। तो एक सब्जेक्ट का इनका Result update किया गया है, मास्टर ऑफ इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं और उसमें सब्जेक्ट में क्या इनको पास भी कर दिया गया है। Result update देख लीजिए, ये इनका देख लीजिए एम कॉम के स्टूडेंट हैं, ठीक है। और एम कॉम के जो स्टूडेंट हैं इनका Result देखिए, इनका कल के दिन टोटल चार सब्जेक्ट का Result डिक्लेयर कर दिया एक ही दिन में, आप देख सकते हो एम कॉम के स्टूडेंट है। और इनका Result देखिए, इनका तो तीन सब्जेक्ट में पास, दो सब्जेक्ट में पास है, सॉरी ठीक है, दो सब्जेक्ट देखिए क्योंकि फोर्टी मार्क्स है पासिंग मार्क्स। देखिए हंड्रेड में से इनका जो आया है आई बी ओ जीरो वन में देख सकते हैं सौ में से फोर्टी टू मार्क्स यानी बयालीस नंबर आए पास है। दूसरा आई बी ओ जीरो टू में से हंड्रेड में से चार मार्क्स हैं, तो देख सकते हो काफ़ी चार मार्क्स वैसे जल्दी स्टूडेंट का आता नहीं। आप रीचेकिंग के लिए या रिवेल्युएशन के लिए आप जरूर अप्लाई कीजिए, आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं। फोटोकॉपी आंसर शीट के लिए आप जरूर अप्लाई कीजिएगा। दूसरा जो इनका सब्जेक्ट दे सकते हैं आई बी ओ जीरो थ्री में से हंड्रेड में से फोर्टी फोर मार्क्स हैं, चौवालीस मार्क्स हैं, यानी चालीस फोर्टी मार्क्स पासिंग मार्क्स, इसलिए ये आई बी ओ जीरो थ्री में पास हैं। दूसरा जो इनका सब्जेक्ट है आई बी ओ जीरो फोर में देख सकते हैं हंड्रेड में से थर्टी टू मार्क्स हैं, बत्तीस नंबर आए हैं और इस सब्जेक्ट में क्या है इनकी भी बैक है। तो दो चार सब्जेक्ट का Result है इनका देख सकते हैं, दो में पास हैं और दो सब्जेक्ट में इनकी बैक लगी यानी इनको फेल कर दिया गया है। या रिवैल्यूएशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं या एग्जाम फॉर्म भर के दिसंबर में अपना एग्जाम भी दे सकते हैं। देखिएगा एमएसटी के भी स्टूडेंट हैं, इनका भी देख सकते हैं कल की डेट में दो सब्जेक्ट का Result आया है दस दस दो हज़ार बाईस को, दस अक्टूबर को देख सकते हैं इनका पचास में से चौदह नंबर आया, इसमें इनकी बैक लगी है, इनको फेल कर दिया गया क्योंकि पचास में से ट्वेंटी मार्क्स यानी मास्टर डिग्री में मास्टर ऑफ हिंदी के स्टूडेंट तो बीस नंबर पासिंग में। दूसरा जो है M S D zero one में जो है इनकी बैक है, रिवेल्युएशन या फोटोकॉपी आंसर शीट के लिए जरूर अप्लाई कीजिएगा। दूसरा नेक्स्ट है M S D zero five में हंड्रेड में से सिक्सटी सिक्स मार्क्स आए हैं, इसमें तो इनको पास कर दिया। तो दो इनका सब्जेक्ट और दो सब्जेक्ट इनका Result update कर दिया गया है। तो मास्टर डिग्री के जितने स्टूडेंट हैं वो मेरे से बार बार पूछ रहे थे कि हम लोगों का Result update हो रहा है कि हम लोगों का Result update नहीं हो रहा, तो मेरी बार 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 आती है, तो इसके लिए भी मैं आपके लिए मैंने बोला था कि मैं आप सबके लिए अलग से वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो ये वीडियो आपको कैसे लगा मुझे जरूर बताइएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि बहुत सारी प्रकार की जो Result की अपडेट है, चाहे मास्टर डिग्री हो कुछ भी हो, और Result कैसे आ रहा है, किस प्रकार से Result डिक्लेयर हो रहे हैं, और सभी प्रकार की चीज़ें मैं यहाँ आपको बताता रहूँगा। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।